नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel biogainer classes में। और आज हम बात करेंगे इस वीडियो में, थंबनेल पे देखा होगा MSc Zoology First Semester 2024-25 MJPRU paper third है आपका Biochemistry and Cell Biology और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को देखेंगे। अब पेपर थर्ड जो है आपका Biochemistry and Cell Biology, ये लोगों को बहुत हार्ड लगता है और है भी हार्ड, क्योंकि Biochemistry जो है इसमें तो हम पूरी केमिस्ट्री देखते हैं और Cell Biology में जितने भी जो सेल्स होती है और उसके अंदर जो भी ऑर्गेनेल्स होते हैं और सेल कैसे स्ट्रक्चर और फंक्शनल यूनिट होती है लिविंग ऑर्गेनिजम्स की, तो इसको हमें डिटेल में समझना पड़ता है, इसलिए यह हार्ड पेपर है थोड़ा। लेकिन यहाँ पर मैं इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लाऊंगा और आपको अच्छे से समझ में आएगा। चलिए बिना टाइम को वेस्ट करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो स्क्रीन पर आप लोगों ने देखा है MSc Zoology First Semester 2024-25 और पेपर थर्ड है आपका Biochemistry and Cell Biology. यहाँ पर हम बात करेंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की, और जैसा हमारा फॉर्मेट रहता है शॉर्ट और लॉन्ग क्वेश्चंस, ठीक है, और यूनिवर्सिटी आपकी MJPRU। तो सेक्शन ए देखिए, शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस। और मैं आप लोगों से एक बात कहना चाहूँगा कि मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि मैं पहली बार पहली बार यूट्यूब पर कंसिस्टेंसी को मेंटेन कर पाया हूँ, वो भी आप लोगों की वजह से। अगर आप लोग अपना फीडबैक नहीं देते, कमेंट्स नहीं करते और सब्सक्राइब नहीं करते तो मेरा मन भी नहीं लगता ना वीडियो बनाने में। अब मैं क्या करता हूँ, रेगुलर वीडियो अपलोड कर पा रहा हूँ क्योंकि आप लोगों ने मुझे मैसेजेस के थ्रू इंस्टाग्राम पे और यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में इतनी बार कहा कि सर आप वीडियो रेगुलर अपलोड करो और इनके आंसर्स भी बता दो। तो अभी मैं क्या कर रहा हूँ, मैंने इनके आंसर्स तैयार कर लिए हैं और अभी मैं क्या कर रहा हूँ कि जितने भी पेपर हैं आपको, ये जो लास्ट पेपर और आपका बचा है बायोडाइवर्सिटी का, उसके भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बता दूंगा। बाद में हम नॉन कार्डेटा के जितने भी मैंने क्वेश्चन बताए उनके आंसर भी प्रोवाइड करने की कोशिश करूँगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर हम देखते हैं Biochemistry से पहला क्वेश्चन कि what are biomolecules, explain their significance. Biomolecules क्या है, इनके महत्व को समझाइए, ठीक है। Question number two, what are stabilizing interactions, name different types. स्थायी इंटरेक्शन क्या है, विभिन्न प्रकारों के नाम बताइए। Question number three, define Ramachandran plot, Ramachandran plot को परिभाषित करें। Question number four, what are the types of RNA, RNA के प्रकार क्या हैं, ठीक है। ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, आपको ये तो आना ही चाहिए। देखिए मैं क्या करता हूँ कि हमारे जो क्वेश्चंस का जो फ्रेम रहता है वो बेसिक से एडवांस की तरफ रहता है। सबसे पहले आपको बेसिक, अब जैसे बायोमोलिक्यूल्स है, बायोमोलिक्यूल्स क्या है, इसे पढ़ लोगे तो आप लोगों को ऐसा लगेगा कि मेरा सिलेबस भी कंप्लीट हो रहा है, ठीक है। और फिर से देखते हैं शॉर्ट में, क्वेश्चन नंबर फाइव है define apo enzyme and holo enzyme. देखिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, एपो एंजाइम और होलो एंजाइम को परिभाषित करें। Question number six, what is the Michaelis Menten equation, ठीक है, माइकलिस मेंटन समीकरण क्या है, इंपॉर्टेंट है ये भी। Explain enzyme inhibition with an example, enzyme अवरोध को एक उदाहरण के साथ समझाइए। क्वेश्चन नंबर एट कि what are enzymes and ribozymes, ठीक है, एंजाइम और राइबोजाइम क्या है। अब मैं इतनी जल्दी जल्दी बता रहा हूँ क्योंकि ज़्यादा अगर मैं बातें करूँगा तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, कोई फ़ायदा नहीं है। आप लोग सीधा अपना इम्पोर्टेंट कंटेंट देखिए और ज़्यादा बात नहीं करते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका कि what is glycolysis, important है, समराइज इट्स स्टेप्स। ग्लाइकोलिसिस क्या है, इसके चरणों का संक्षेप में वर्णन करें। Question number ten, define oxidative phosphorylation, oxidative phosphorylation को परिभाषित करें। अब ये जो ग्लाइकोलिसिस है और फास्फोराइलेशन है, ये कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपको प्लांट फिजियोलॉजी से भी मिल रहे हैं, ठीक है, वहाँ पर हम इनको डिटेल में पढ़ा करते थे, लेकिन आपको अब यहाँ पर भी देखना है। Question number eleven, what are ketone bodies, ketone bodies क्या है। Question number twelve, what is the fluid mosaic model of the cell membrane. देखिए भाई इसके बिना तो क्वेश्चन बनेगा ही नहीं आपका, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन से लिया गया है। अगर आप इसको डिटेल में पढ़ लोगे ना, अच्छे से पढ़ लेना, पढ़ना क्या है यार, सेल मेम्ब्रेन पढ़नी है और सेल मेम्ब्रेन को किस किस साइंटिस्ट ने दिया था उसको देखना है, ठीक है, पूरी हिस्ट्री है, तो इसको डिटेल में पढ़ लेना क्योंकि लॉन्ग में भी आ सकता है। सेल मेम्ब्रेन का फ्लूइड मोज़ेक मॉडल क्या है। यहाँ पर मैं एक बात फिर से कहना चाहूँगा, ये जो मैं बार बार वीडियो में दिखाता हूँ इसका मतलब ये है कि अगर आप थोड़ा सा भी फ़ायदा हो रहा हो आपको, ठीक है, आपको लगता है कि कंटेंट अच्छा है, तो आप लोग मुझे फाइनेंशियली सपोर्ट कर सकते हो। काफ़ी बच्चे कर रहे हैं, कल भी किसी ने किया था, नाम नहीं पता उनका, ठीक है, तो बहुत बहुत धन्यवाद आपको। जितनी भी आपकी मतलब कैपेबिलिटी हो आप उतना कर सकते हो। तो चलिए, अगर आप कैपेबल हैं तभी करना, अगर नहीं है तो कोई ज़बरदस्ती नहीं है। आप लोग काफ़ी सपोर्ट कर रहे हो और वीडियो को लाइक भी करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। चलिए आते हैं अपने टॉपिक पर। सेक्शन ए पे शॉर्ट आंसर तेरह देखिए, डिफाइन एक्टिव ट्रांसपोर्ट, ये इंपॉर्टेंट है, एक सक्रिय परिवहन को परिभाषित करें। Question number fourteen, what is the role of mitochondria in energy production, ऊर्जा उत्पादन में माइटोकॉन्ड्रिया की क्या भूमिका है इसको बताना है। सबसे इंपॉर्टेंट सेल ऑर्गेनेल्स होता है माइटोकॉन्ड्रिया, क्योंकि ये एनर्जी प्रोड्यूस करता है और फिर हर जगह एनर्जी आती है।
Question number 15, define microtubules and their functions in cells. Microtubules को परिभाषित करें और कोशिकाओं में उनकी भूमिका बताएं। Question number 16, what are Barr bodies, Barr bodies क्या है। Question number 17, what is the Hammerling experiment, Hammerling प्रयोग क्या है। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोगों को ये जो शो हो रहा है biogainer classes के नाम से, ये हमारा इंस्टाग्राम अकाउंट है। आप लोग प्लीज़ मुझे वहाँ पर भी सपोर्ट कर सकते हो, आप उससे जुड़ सकते हो, मैसेज भी कर सकते हो वहाँ पर। ठीक है, और मेरे पास जो भी नोट्स होगा मैं वहाँ पर पोस्ट कर दिया करूँगा। वैसे तो मेरे पास नोट्स है नहीं क्योंकि मैं डेली तैयार करता हूँ। चलिए, तो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो। अब बात करते हैं section B, long answer questions की। यहाँ पर पहला क्वेश्चन है आपका कि explain the structure and types of carbohydrates, lipids, proteins and nucleic acids. अब देखिए, अगर आप लोग ये वाला क्वेश्चन अच्छे से तैयार कर लेते हो तो आपका डाइजेशन, जो कल मैंने पेपर बताया था एनिमल फिजियोलॉजी, तब जब आप उसमें डाइजेशन आप प्रोटीन या कार्बोहाइड्रेट कुछ भी करोगे ना तो आपको थोड़ा इजी लगेगा, क्योंकि यहाँ पर आप डिटेल में पढ़ लेते हो इनके बारे में, कार्बोहाइड्रेट्स, लिपिड्स, प्रोटीन्स और न्यूक्लिक एसिड्स, क्योंकि आपको इनके मोनोमर्स भी पता चल जाते हैं। ठीक है, मोनोसेकेराइड्स कार्बोहाइड्रेट्स का मोनोमर होता है, लिपिड्स और प्रोटीन्स और न्यूक्लिक एसिड्स, इसको डिटेल में देख लेना, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो कार्बोहाइड्रेट, लिपिड, प्रोटीन और न्यूक्लिक एसिड की संरचना और प्रकार समझाइए। Question number 2, discuss the secondary, tertiary and quaternary structures of proteins. Protein की द्वितीयक, तृतीयक और चतुर्थक संरचनाओं पर चर्चा करें। Question number 3, describe DNA structure and its different forms. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट ये वाला क्वेश्चन, क्योंकि आप लोग जब आप ट्वेल्थ में थे, फिर आप बीएससी में आए, आपने डीएनए तो पढ़ा ही होगा और डीएनए की संरचना डबल हेलिकल मॉडल आपने बहुत बार बनाया होगा, तो उसको बहुत अच्छे से देख लेना विद डीएनए और डिटेल में पढ़ना। डीएनए की संरचना और उसके विभिन्न रूपों का वर्णन कीजिए, कितने प्रकार के होते हैं, जैसे आपने पढ़ा होगा जेड डीएनए, बी डीएनए, ठीक है, तो ये उस चीज़ की बात कर रहा है। चलिए क्वेश्चन नंबर 4 है आपका कि describe the mechanism of enzyme inhibition and its types. Enzyme अवरोधन के तंत्र और इसके प्रकारों का वर्णन करें। Question number 5, what is allosteric regulation, explain with examples. Allosteric regulation क्या है, उदाहरणों के साथ समझाइए। Question number 6, discuss enzyme kinetics using the Michaelis Menten equation and LB plots. Michaelis Menten समीकरण और एलबी प्लॉट का उपयोग करते हुए एंजाइम की गतिशीलता पर चर्चा करें। Question number 7, explain the citric acid cycle and its regulation. जो क्रेब्स साइकिल होती है, दूसरा नाम है इसका सिट्रिक एसिड साइकिल माइटोकॉन्ड्रिया में, तो साइट्रिक एसिड चक्र और उसके नियमन को समझाइए, इंपॉर्टेंट है।
Question number eight, discuss the biosynthesis and catabolism of fatty acids. Fatty acid के बायोसिंथेसिस और कैटाबॉलिज्म पर चर्चा करें। Question number nine, describe the process of oxidative phosphorylation and its significance. Oxidative phosphorylation की प्रक्रिया और इसके महत्व का वर्णन करें। Question number ten, describe the structure of the cell membrane and explain the fluid mosaic model. देखिए यहाँ पर लॉन्ग में पूछा गया है, ठीक है, तो आप लोग इसको लॉन्ग में ही तैयार कर लो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। Question number eleven, discuss the mechanism of protein targeting and sorting through the endomembrane system. Endomembrane प्रणाली के माध्यम से प्रोटीन के लक्ष्य और छंटाई के तंत्र पर चर्चा करें। Question number twelve, explain oxidative phosphorylation and the role of ATP in cellular energy. Oxidative phosphorylation को समझा और कोशिकीय ऊर्जा में एटीपी की भूमिका बताएं। तो आप यहाँ पर देख रहे हो कि लॉन्ग में भी वही क्वेश्चन है और शॉर्ट में भी, तो आप लॉन्ग के तैयार कर लेना, शॉर्ट तो अपने आप हो ही जाएगा। थर्टीन देखिए, explain the structure and functions of the cytoskeleton in eukaryotic cells, ये इंपॉर्टेंट है। यूकैरियोटिक कोशिकाओं में साइटोस्केलेटन की संरचना और कार्य को समझाइए। Question number fourteen, describe the structure of ribosomes and their role in protein synthesis. Ribosome की संरचना का वर्णन करें और प्रोटीन संश्लेषण में उनकी भूमिका बताएं। Question number fifteen, discuss cell signalling pathways and the role of receptors in cell to cell communication. Cell signalling पथों और सेल सेल संवाद में रिसेप्टर्स की भूमिका पर चर्चा करें। तो यहाँ पर मैंने जितने भी आपके क्वेश्चंस थे सारे आपको बता दिए और आप लोगों ने मुझे उम्मीद है कि कॉपी पेन उठा करके और इसको अच्छे से नोट किया होगा, ठीक है। और नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे बायोडाइवर्सिटी की और उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे और फिर आपको हम एक 2023 का जो लास्ट ईयर का पेपर मॉडल होता है, ठीक है, जो आपका क्वेश्चन पेपर होगा लास्ट ईयर का, उसको हम डिस्कस करेंगे कि क्वेश्चंस कैसे पूछे जाते हैं। तो काफ़ी बच्चे कमेंट भी कर रहे थे कि सर जो आप पेपर दिखाते हो तो उसमें क्वेश्चन थोड़े अलग होते हैं। तो देखिए थोड़ा बहुत तो अलग हो सकता है, लेकिन आप लोगों को अगर मान लो कुछ नहीं आता, अगर आप इतना भी तैयार कर लोगे तब भी तो आपका काम हो जाए। तो चलिए वेरी वेरी थैंक यू अगर आप लोगों ने वीडियो को पूरा देखा है। और आप लोग क्या करिए कि हमारा जो इंस्टाग्राम अकाउंट है वहाँ पर भी मुझे फॉलो कर लीजिए और चैनल को तो सब्सक्राइब करना ही करना है, वीडियो को लाइक करो और कमेंट करो कि और आपको क्या हेल्प चाहिए मुझसे, जो भी होगा मैं वो आपके लिए करूँगा। तो चलिए कल की वीडियो में आते हैं, हम बायोडाइवर्सिटी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखेंगे और बाकी इसके आंसर हम प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे। तो वेरी वेरी थैंक यू। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।